गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज का जो lecture है हमारा उसमें हम बात करने वाले हैं Cochran boiler के बारे में। तो Cochran boiler अर्ली नाइन्टीज़ में बनाया गया था और उसको जनरली डिज़ाइन किया गया था मरीन एप्लीकेशन की वजह से, और उसी की वजह से उसकी जो फ्लोर स्पेस थी वो भी कम थी और वर्टिकली वो डिज़ाइन किया गया था। लेकिन यही वजह थी कि वो उसके बाद वाइडली यूज़ होने लगा अदर एप्लीकेशंस में, इंडस्ट्रीज़ में, तो वो वाइडली यूज़ होने लगा। सो अर्ली नाइन्टीज़ का ये एक पॉपुलर बोल सकते हैं आप वही boiler है, Cochran boiler. So Cochran boiler की आज हम पहले क्या करेंगे, पहले फिगर ड्रॉ करते हैं। फिगर ड्रॉ करने के साथ साथ वो समझ भी लेते हैं और उसके बाद जो उसके specification है वो भी लिखते हैं। तो exam पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें तो आपको कौन-कौन से पॉइंट लिखने हैं वो मैं यहाँ पे बता दूंगा कि फिगर ड्रॉ करनी है, उसके बाद कौन-कौन से पॉइंट आपको लिखने हैं थियरी के लिए। मेरा एक मानना है कि अगर mechanical के अंदर अगर आपको exam पास करनी है या फिर डिप्लोमा के कोई भी, अ, engineering टेक्निकल सब्जेक्ट्स को अगर आपको पास करना है ना, तो आपको फिगर तो करनी ही पड़ेगी। फिगर करने से आप थियरी लिख ही सकते हो। मेरा ये मानना है कि अगर आपको फिगर के अंदर अगर आपको, अ, फिगर का स्ट्रक्चर याद है या फिर फिगर के जो भी नेम अंदर लिखे वो आपको याद है, तो उसके अकॉर्डिंग आप कुछ उसके बारे में लिख ही सकते हो। अ, अगर आप पॉइंट वाइज नहीं लिख पाते exam में कि उसके पॉइंट्स कौन-कौन से हैं वो आप भूल जाते हो, तो फिगर याद रखो, फिगर के अकॉर्डिंग आप पैराग्राफ लिखो, उसके थोड़े से specification याद रखो, तो अपने आप ही आपकी थियरी कंप्लीट हो जाती है। सो फिगर कंपलसरी करनी है आपको exam के अगले दिन। अगर आप देख लो फिगर को सिर्फ देख के चले जाओगे तो मैं मानता हूं आप exam में फिगर ड्रॉ नहीं कर पाओगे। सो अगले दिन या फिर उससे पहले जब भी आप प्रैक्टिस करने बैठो तो फिगर आपको ड्रॉ करनी है, फिगर की ही प्रैक्टिस करो, वो थियरी अपने आप आपकी हो जाएगी। इसी तरह जितने भी यहाँ पे Boilers है उसकी आपको क्या करनी है, सिर्फ फिगर ही करनी है। तो उसके बाद मैं आपको बोलता हूँ कौन-कौन से पॉइंट लिखने हैं अंदर, ठीक है। तो पहले स्टार्ट करते कहाँ से, फिगर से। Cochran boiler vertical boiler है और जो उसका जो टॉप है वो एक हेमिस्फेरिकल होता है। सो पहले स्टार्ट करते हैं, एक सेमी सर्कल ड्रॉ बना, एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं, दो वर्टिकल लाइन और ये आपका बेस, ठीक है। अब जो उसकी जो फर्नेस है वो भी सेम एज टॉप ही है, तो यहाँ से फर्नेस का एक सेमी सर्कल शेप, ओके। जो फर्नेस है उसके अंदर हम ये generally coal fired, coal fired boiler है, तो इसके अंदर हमें क्या डालना है, कोल, कोयला डालना है। तो कोयले के लिए हमें एक ग्रेट चाहिए कि जिसके ऊपर कोयला जलने वाला है। So this is the grate, ये ग्रेट है, उसके ऊपर ये कोयला, अब इसको डालने के लिए मुझे एक फायर बॉक्स चाहिए जहाँ से कोल आप अंदर डालोगे। तो ये उसका हो गया फायर डोर, जहाँ से ये कोयला अंदर इनपुट होगा। ठीक है, अब ये जो boiler है वो है फायर ट्यूब boiler, यानी इसके अंदर जो ट्यूब्स है उसके अंदर से क्या पास होने वाला है, फ्लू गैसेस पास होने वाले हैं। सो फर्नेस में से uh, जितने भी गैसेस जनरेट हो रहे, फर्नेस से जितने भी गैसेस जनरेट हो रहे हैं वो कहाँ पास होने वाले हैं, तो एक कंबशन चैम्बर बनाते हैं यहाँ पर। ये कंबशन चैम्बर हो गई वर्टिकल। ठीक है, अब इसमें से मल्टीपल ट्यूब्स दे रखी है, ये मल्टीपल ट्यूब्स कनेक्टेड है स्मोक बॉक्स के साथ। ठीक है, इतना तो आप ड्रॉ कर सकते हो। यहाँ से मैंने बनाई है एक कंबशन चैम्बर, यहाँ पे मल्टीपल ट्यूब्स, यहाँ पे एक स्मोक बॉक्स। ठीक है, अब जितने भी ट्यूब्स है वो कनेक्टेड है स्मोक बॉक्स के साथ। ओके, अब आपको समझ में आ रहा है। नाउ ड्रम के अंदर जो स्पेस है वो पानी से भरी हुई है, यानी यहाँ से मैं ब्लू लाइन ले रहा हूँ, ये सब पानी से भरा है, यानी ये सब पानी से भरा हुआ है, यानी जो ट्यूब्स है वो सबमर्ज्ड होनी चाहिए किसके अंदर, पानी के अंदर। ठीक है, तो ये पानी भरा हुआ है, इसके अंदर ट्यूब्स है और यहाँ पर आपको बतानी है फायर ब्रिक्स, यानी ऐसी ब्रिक्स जो फायर को सस्टेन कर ले, यानी हीट को बाहर नहीं आने देगी, इंसुलेशन का काम कर रही है ये फायर ब्रिक्स, यानी आपका जो हीट लॉस है वो कम करेगी और वाटर में आपकी एफिशिएंसी बढ़ाएगी। इतना ड्रॉ करने के बाद आपको ड्रॉ करना है चिमनी। तो यहाँ से ये हो गई चिमनी स्मोक बॉक्स से बाहर। फिर से रिपीट समझा रहा हूँ, फर्नेस के अंदर जितने भी फ्लू गैसेस जनरेट हो रहे हैं वो कंबशन चैम्बर थ्रू कहाँ पास होने वाले हैं, ट्यूब्स के अंदर पास होने वाला है। ये जो आपकी, आपने जो ट्यूब्स बनाई है फायर ट्यूब्स, तो फायर ट्यूब्स के अंदर पास होंगे। इसमें से जितनी भी हीट पानी एब्जॉर्व करेगा, यहाँ फ्लू गैसेस की जो हीट है वो कौन एब्जॉर्व करेगा, पानी एब्जॉर्व करेगा। उसके बाद जो गैसेस बचे वो स्मोक बॉक्स के थ्रू कहाँ से बाहर निकलने वाले हैं, चिमनी से बाहर निकलने वाले हैं। यानी जितनी भी फायर ट्यूब्स है, यानी जितनी भी ट्यूब्स है वो कौन सी स्पेस में है, वाटर स्पेस में है। और उसके जो टॉप वाली जो ये स्पेस है वो क्या बोलेंगे हम उसको, स्टीम स्पेस बोलेंगे। तो ये बेसिक उसका स्ट्रक्चर है। इसके अलावा इसमें जो अलग से माउंटिंग्स और एसेसरीज है वो आपको ड्रॉ करनी है। तो सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट पार्ट ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पे, फ्यूजिबल प्लग सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे फ्यूजिबल प्लग, ठीक है। उसके बाद अगर ये स्टीम है, अगर यहाँ पे जितने भी यहाँ पे स्टीम है तो स्टीम को बाहर निकालने के लिए मुझे स्टीम स्टॉप वाल चाहिए, यानी यहाँ से ऊपर टॉप में एक स्टीम स्टॉप वाल दे दीजिए। स्टीम को कलेक्ट करने के लिए यहाँ पे एक एंटी प्राइमिंग पाइप दे रखी है। स्टीम को जो कलेक्ट करनी है उसके लिए यहाँ पर एक एंटी प्राइमिंग पाइप यहाँ पर दे रखी है, ठीक है। अब इसके अलावा मुझे एक प्रेशर गेज चाहिए, क्योंकि जो स्टीम का जो प्रेशर है वो मुझे कंटिन्यूस मॉनिटरिंग करना है, तो उसके लिए एक प्रेशर गेज चाहिए। और मुझे क्या चाहिए, एक वाटर लेवल इंडिकेटर चाहिए। तो वाटर लेवल इंडिकेटर का एक एक एंड किस में रहेगा, स्टीम स्पेस में रहेगा, और एक एंड किस में रहेगा, वाटर स्पेस में। यानी फिगर हमेशा जब भी वाटर लेवल इंडिकेटर की बनाओ तो कैसे बनानी है, उसका वन एंड कहाँ पे होना चाहिए, स्टीम स्पेस में, और दूसरा एंड कहाँ पे होना चाहिए, वाटर स्पेस में। तो ये आपका हो गया वाटर लेवल इंडिकेटर। एक मैन होल चाहिए मुझे इंस्पेक्शन के लिए। जैसे जैसे स्टीम बनेगी तो उसके बाद पानी कम होगा, तो पानी को, पानी का फ्लो मेंटेन करने के लिए मुझे क्या चाहिए, पानी अंदर, पानी को अंदर डालने के लिए मुझे क्या चाहिए, एक फीड चेक वाल चाहिए। तो यहाँ से आपका एक फीड चेक वाल हो गया। उसके बाद एक मड बॉक्स, यानी जब भी मुझे boiler साफ़ करना हो या फिर उसके अंदर जो भी इम्प्योरिटीज़ है वो कहाँ पे जमा होगी, boiler के एंड में जमा होने वाली है, तो उसको निकालने के लिए एक मुझे मड बॉक्स चाहिए। तो ये आपका मड बॉक्स है। boiler को खाली करने के लिए जब भी अगर boiler यूजेज में नहीं है तो उसका पानी खाली करने के लिए मुझे एक एक ब्लो ऑफ कॉक चाहिए। तो यहाँ पर एक, ये एक्चुअली फ्रंट व्यू है, सो एक ब्लो डाउन वाल चाहिए मुझे यहाँ से। ये आपका ब्लो डाउन वाल हो गया। ब्लो डाउन वाल के बाद एक और पार्ट बाकी रह गया हमारा सेफ्टी वाल।
अगर इमरजेंसी में आ, मतलब कि कोई स्टीम का प्रेशर बढ़ गया है, ज़्यादा प्रेशर, डिजायर्ड प्रेशर से वैल्यू ऊपर जा रही है, तो ये वाल आपका ओपन हो जाएगा और यहाँ से स्टीम बाहर निकल जाएगी। सो boiler को बर्स्ट होने से ये बचाएगा। और एक लास्ट एस पीट यहाँ यहाँ पे आपको प्रेजेंट करनी है। ये एस पीट जो जो भी आपका कोल बर्न होने के बाद जो भी एस बचेगी वो कहाँ पे जमा होगी, नीचे पे, नीचे यहाँ पे जमा होगी। सो ये एस पीट है। तो रिपीट कर लेते हैं पार्ट फिर से एक बार। फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। ये आपकी हो गई ग्रेट, ठीक है, उसके ऊपर ये कोल, ये furnace, combustion chamber, fire tubes, smoke box, chimney, fire door, ये आपका फीड चेक वाल, ये ब्लो ऑफ कॉक, ये fire brick lining, water level indicator, manhole, pressure gauge, anti priming pipe, steam stop valve और सेफ्टी वाल। फिगर कंप्लीट होने के बाद आपको कौन कौन से पॉइंट अंदर लिखने हैं अब वो मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले आप क्या लिखोगे कि ये boiler वर्टिकल boiler है, अर्ली नाइन्टीज़ में यूज़ होता था और मरीन एप्लीकेशन के लिए डिज़ाइन किया गया था, लेकिन उसके बाद ये वाइडली अभी आ, दूसरे एप्लीकेशन के लिए भी यूज़ होने लगा था। ये आपका फर्स्ट पॉइंट। अब इसका जो सेकंड पॉइंट है वो क्या लिखना है हमें, सेकंड पॉइंट में हमें लिखना है कि ये इसका classification लिखना है, यानी ये boiler फायर ट्यूब है या water tube, fire tube boiler, ये boiler वर्टिकल है, ये boiler नेचुरल ड्राफ्ट है, कोल फायर्ड boiler है, एक्सटर्नली फायर्ड है, इंटरनली, तो ये इंटरनली फायर्ड boiler है। तो जितने भी classification में हमने जो पॉइंट देखे थे वो इसके बाद आपको लिखने हैं। अब थर्ड पॉइंट में आप क्या लिखोगे, थर्ड पॉइंट में आपको उसका पूरा working एक्सप्लेन करना है, यानी हेमिस्फेरिकल शेप में फर्नेस दे रखी है, उसके अंदर कोल बर्न होगा, उसके बाद गैसेस, फ्लू गैसेस कहाँ पास हो गए तो कंबशन चैम्बर में, उसके बाद फायर ट्यूब्स में होके स्मोक बॉक्स में, उसके बाद चिमनी, जो भी फ्लू गैसेस जनरेट हुए उसकी हीट कौन एब्जॉर्ब करेगा, पानी एब्जॉर्ब करेगा, वो स्टीम जनरेट होगी, स्टीम जनरेट होने के बाद वो स्टीम स्टॉप वाल से हम उसको बाहर निकाल सकते हैं, जो भी एस है वो एस पीट से कलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको ये पूरा उसका working एक्सप्लेन करना है। working आप अपनी तरह से लिख सकते हो, जो बुक में दिया है या फिर जो थियरी में लिखा है वो ऐसा कॉपी करना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। आप फिगर ड्रॉ करो, फिगर को सिर्फ एक्सप्लेन कर दो कि उसका working कैसा है। उसके बाद फोर्थ आपको पॉइंट लिखना है, उसका उसका जो specification है वो लिखना है। तो specification मैं आपको दे रहा हूँ पहले, तो उसके specification के अंदर आपको पहला लिखना है उसका ड्रम का डायमीटर। जो ये जो boiler होते हैं Cochran boiler, तो उसका जो ड्रम का डायमीटर है वो अप्रोक्सीमेटली वन टू थ्री मीटर जितना होता है। उसके बाद उसका जो प्रेशर है वो नियर बाई सेवनटीन या एटीन बार प्रेशर होता है, सेवनटीन एटीन बार का प्रेशर, तो वो आपको लिख दो सेकंड पॉइंट। उसके बाद आ, उसकी जो हाइट है वो जनरली टू टू सिक्स मीटर होती है, उसकी हाइट टू टू सिक्स मीटर जितनी होती है। उसके बाद उसकी कैपेसिटी, यानी उसकी जो स्टीम जनरेशन कैपेसिटी कितनी है, ये twenty two three thousand K G per hour की है। फिर से बोलो, twenty two three thousand K G per hour, यानी एक घंटे में ये थ्री थाउजेंड किलोग्राम यानी के जी स्टीम जनरेट कर सकता है।
और इसकी जो एफिशिएंसी है वो ऑलमोस्ट 70 टू 75% है। तो ये पाँच या छः पॉइंट जो भी मैंने बोले वो आपको लिखने हैं। तो इतने पॉइंट्स आप लिख दो तो फोर पॉइंट में आपकी थियरी कंप्लीट हो जाएगी। फिर से बोल रहा हूँ, पहला पॉइंट उसकी जो history थी वो दिखा दो, व्हाट इज Cochran boiler. उसके बाद सेकंड पॉइंट आपको लिखना है क्लासिफिकेशन, उसके बाद थर्ड पॉइंट लिखना है working, और फोर्थ पॉइंट में आप specification प्रेजेंट करने हैं और साथ में फिगर ड्रॉ कर दो। तो ये आपकी पूरी थियरी यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, अगर इस थियरी में कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख देना। नेक्स्ट lecture में हम क्या, क्या देखने वाले हैं, हम नेक्स्ट lecture में Babcock और Wilcox boiler हम देख लेंगे।